हमारे सेशन इंडियन ज्योग्राफी में आज हम बात करेंगे होर्मुज जलडमरू मध्य की। हमने इससे पहले आपको बताया था जलडमरू मध्य के बारे में। हम आज बताएंगे होर्मुज जलडमरू मध्य किन दो सागरों को जोड़ता है। होर्मुज जलडमरू मध्य यानी इंग्लिश में कहते हैं इसे स्ट्रेट, यानी होर्मुज स्ट्रेट। साथ ही बताएंगे एग्जामिनर आपसे एग्जाम में कैसे क्वेश्चन पूछ सकता है। हम आपको बता दें होर्मुज जलडमरू मध्य आप देख सकते हो हमारी स्क्रीन पर पर्शियन गल्फ और गल्फ ऑफ ओमान के मध्य स्थित है। स्ट्रेट ऑफ होर्मुज, जिसे होर्मुज जलडमरू मध्य कहा जाता है। एग्जाम में क्वेश्चन आएगा पर्शियन गल्फ और गल्फ ऑफ ओमान के मध्य कौन सी स्टेट है, आपका आंसर होगा स्ट्रेट ऑफ होर्मुज। अब बताते हैं हम आपको इसके बारे में। इसे होर्मुज जल डमरू मध्य के नाम से भी जाना जाता है। ये फारस की खाड़ी को ओमान की खाड़ी और अरब सागर से जोड़ती है। ओमान की खाड़ी की उस साइड अरब सागर यानी अरबियन सी है, उसको भी फारस की खाड़ी से यानी पर्शियन गल्फ से जोड़ती है। ये जल डमरू मध्य पचपन से पचानवे किलोमीटर तक चौड़ा है और ईरान को अरब प्रायद्वीपीय महाद्वीप अरब प्रायद्वीपीय से अलग करता है। अरब प्रायद्वीपीय में आते हैं सऊदी अरब, यमन, ओमान, ये सभी देश अरब प्रायद्वीपीय में आते हैं। तो ईरान इस जलडमरू मध्य, ईरान पर्शियन गल्फ की इस साइड है तो ये उस साइड है, इसको अलग करता है। इसमें प्रमुख रूप से होर्मुज, हेंजम द्वीप स्थित है। सऊदी अरब, ईरान, यूएई, कुवैत और इराक से निर्यात किए जाने वाले अधिकांश कच्चे तेल को भी इसी जलमार्ग के माध्यम से भेजा जाता है, जिसका नाम है स्ट्रेट ऑफ होर्मुज। होर्मुज जलडमरू मध्य, स्ट्रेट को हिंदी में कहते हैं जलडमरू मध्य। हमने आपको बताया ये स्थित है पर्शियन गल्फ और गल्फ ऑफ ओमान के मध्य स्थित है। हमारे आज के सेशन में इतना ही। Thank you.